नोट बंदी हिंदुस्तान के गरीब किसान मजदूर और छोटे दुकानदार पर आक्रम नोट बंदी हिंदुस्तान की असंग ठित अर्थ्यवस्ता पर आक्रम आठ नुवेंबर आठ बजे 2016 प्रधान मंत्री जी ने नोट बंदी का निन्ने लिया पांच सो रुपए हजार रुपए का नोट रद्भी करते हैं पूरा हिंदुस्तान बैंक के सामने जाके खड़ा हो आपने अपना पैसा अपनी आमदनी बैंक के अंदर डाले हिंदुस्तान की गरीब जनता को नोट बंदी से क्या फायदा मिला कि जवाब कुछ नहीं तो फायदा किसको मिला फायदा हिंदुस्तान के सबसे बड़े अरबबतियों को मिला कैसे आपका जो पैसा था आपके जेब में से आपके घनों में से निकाल कर उसका प्रयोग सरकार ने इन लोगों का कर्जा माफ करने के लिए किया मगर वो सिर्फ एक लक्ष था दूसरा लक्ष भी था छुपा हुआ जमीन साफ करने का जो हमारा इंफॉर्मिल सेक्टर है असंगठित अर्द्व्यवस्ता का सेक्टर है वो पर चलता है चोटा दुकानदार हो किसान हो मजदूर हो वो कैश से काम करता है नोट बंदी का दूसरा लक्ष जो जमीन साफ करने का लक्ष असंगठित अर्द्व्यवस्ता के सिस्टम से नगद कैश को निकालने का प्रधान मंत्री ने स्वयम कहा कि वो कैशलस इंडिया चाते हैं कैशलस हिंदुस्तान चाते हैं अगर कैशलस हिंदुस्तान होगा तो असंगठित अर्द्व्यवस्ता तो खतम हो जाएगी नुकसान किसको हुआ किसानों को मजदूरों को छोटे दुकानदारों को स्मॉल और मीडियम बिजनस वालों को जो कैश का प्रयोग करते हैं जो बिना कैश जी ही नहीं सकते नोटबंदी हिंदुस्तान के गरीब किसान मजदूर और छोटे दुकानदार पर आकरमन तो नोटबंदी हिंदुस्तान की असंगठित अर्द्व्यवस्ता पर आकरमन तो और हमें इस आकरमन को पहचानना पड़ेगा और पूरे देश को मिलकर इसके खिलाफ लड़ना झाल झाल